दोस्तों, इस ब्रह्मांड में कोई भी चीज़ बिना एनर्जी के मूव नहीं कर सकती। अगर वो मूव कर रही है तो उसके पास कोई ना कोई एनर्जी होगी। अगर सारी एनर्जीज को हटा दिया जाए तो भी इस कमरे में जो हवा के पार्टिकल्स हैं, जो एटम्स, मॉलिक्यूल्स हैं, वो मूव कर रहे हैं क्योंकि उनके पास Thermal Energy है। और अगर उस Thermal Energy को भी हटा दिया जाए तो वो सब एक जगह रुक जाएंगे, यानी जीरो केल्विन पे कुछ भी मूव नहीं करेगा। लेकिन फिजिक्स ही प्रपोज करती है एक ऐसी state of Matter. 2012 में फ्रैंक विल्कजैक ने एक ऐसा प्रपोजल दिया था कि उनने कहा था एक ऐसा state of Matter possible है जहां पर आप बिना एनर्जी के भी मूवमेंट कर सकते हैं। एक ऐसा ऑब्जेक्ट है जिसके पार्ट बिना एनर्जी के एक स्टेट से दूसरे स्टेट में मूव कर सकते हैं। लेकिन यह पार्ट सीधा-सीधा थर्मोडायनेमिक्स का जो सेकंड लॉ है उसको कंप्लीटली डिसओबे कर देता है, क्योंकि थर्मोडायनेमिक्स का सेकंड लॉ ये कहता है कि समय के साथ हर चीज में डिसऑर्डरनेस आता है। दोस्तों, मैं बात कर रहा हूं Time Crystal की। जिस तरीके से एक नॉर्मल क्रिस्टल होता है जो अपनी सराउंडिंग के साथ इक्विलिब्रियम में है, जैसा है वैसा ही रहेगा, समय के साथ बदलेगा नहीं अगर बाकी चीजें नहीं बदल रही हैं तो। जिस तरीके से कोई भी crystal X Y Z direction में अपने आप को कंटिन्यूअसली रिपीट करता है और क्रिस्टल बनाता है, उसी तरीके से ऐसा भी एक state of Matter possible है जो समय के साथ एक कंटिन्यूअस वेरिएशन दिखाएगा। लेकिन उनके प्रपोजल में एक जो सबसे बड़ी प्रॉब्लम थी वो यह थी कि उनने बोला था कि जिस तरीके से एक पेंडुलम की घड़ी जो होती है उसमें सेल डालने पर ही पेंडुलम चलता है, मैं जो प्रपोजल दे रहा हूं ये एक ऐसी स्टेट है मैटर की जहां पर एनर्जी की जरूरत नहीं पड़ेगी। अब यह पार्ट कि बिना एनर्जी के मोशन हो जाएगा, यह पार्ट तो फिजिक्स की परपेचुअल मशीन वाली बात में आ जाता है। अब परपेचुअल मशीन तो पॉसिबल है नहीं, क्योंकि इस ब्रह्मांड में कोई भी ऐसी चीज नहीं है जो बिना एनर्जी लिए चलती चली जाए। तो फिर क्या ये जो Time Crystal है ये सिर्फ एक फैंसी कहानी है जैसे मार्वल मूवीज में दिखाया जाता है? क्या ये सब भी वैसे कोई फैंटेसी है? तो दोस्तों ऐसा नहीं है। रिसेंटली फिजिसिस्ट और रिसर्चर्स ने मिलकर Google के Quantum Computer को यूज कर कर यह क्लेम किया है कि उनने इस स्टेट को बना दिया है। They have made it in the lab using quantum computer Sycamore. लेकिन उनने कैसे कर डाला, इस गुत्थी को हम आज सॉल्व करने वाले हैं। दोस्तों, मैं हूं तुम्हारा mentor friend manishpurohit, I am a former isro scientist, और आज हम बात करने वाले हैं Time Crystal की। अगर मैं डायमंड को देखूंगा तो डायमंड में जो कार्बन एटम्स अरेंज्ड हैं वो एक पर्टिकुलर पैटर्न में अरेंज्ड हैं, और वो अरेंजमेंट किसी भी डायरेक्शन में आप चलते चले जाएंगे तो आपको रिपीटिशन में मिलेगा। अगर सब कुछ सेम रहता है तो समय के साथ उसमें कोई बदलाव नहीं आएगा। Time Crystal एक ऐसा क्रिस्टल प्रपोज हुआ, एक ऐसी स्टेट प्रपोज हुई जहां पर क्रिस्टल है अरेंजमेंट है, पीरियोडिक भी है, लेकिन वहाँ पर जो वेरिएशंस हैं वो समय के साथ हो रहे हैं। यानी जो पीरियोडिसिटी है, जो सिमेट्री है, वो समय के साथ है। यानी एक ऐसा क्रिस्टल है जो एक पल किसी एक अरेंजमेंट में है और वही एटम्स उस क्रिस्टल के अंदर दूसरे पल किसी और अरेंजमेंट में है, लेकिन ये जो अरेंजमेंट आपस में बदल रहे हैं ये बिना किसी एनर्जी को यूज करे समय के साथ चलते चले जा रहे हैं। एक क्रिस्टल के अंदर अगर डिफेक्ट आ जाता है तो देयर इज अ पॉसिबिलिटी कि वहाँ पर एक इलेक्ट्रॉन अटक जाए, लोकलाइज हो जाए, और इस फिनोमेना को कह दिया गया एंडरसन लोकलाइजेशन। अब तुमको लगेगा कि इसका Time Crystal से क्या लेना देना है। दोस्तों कहानी ऐसी है कि इसका Time Crystal से बहुत बड़ा लेना देना है। क्यों? क्योंकि इसी के ऊपर 2005 में कुछ रिसर्चर्स ने जब वर्क किया तो दे फाउंड आउट कि सिर्फ एक अकेला इलेक्ट्रॉन ही लोकलाइज नहीं हो सकता, हम पूरे एटम्स को लोकलाइज कर सकते हैं। और उनने इसको थोड़ा और नाम चेंज करके एंडरसन लोकलाइजेशन की जगह इसको बोल दिया था मल्टी बॉडी लोकलाइजेशन। यानी उन्होंने कहा कि अगर एक लाइन पे खूब सारे एटम्स को अरेंज कर दिया जाए तो उनको भी हम वहाँ पर अटका के रख सकते हैं, फिक्स करके रख सकते हैं, यानी उनको वहाँ से हम हिलने नहीं देंगे और वो एक पर्टिकुलर स्टेट में आके अटक जाएँगे। अब ये स्टेट में कैसे अटकेंगे उसको अपन समझ लेते हैं। तो मान लो मेरे पास खूब सारी चुंबक हैं, जो खूब सारी चुंबक हैं उनमें नॉर्थ पोल और साउथ पोल है। मैं उन सारी चुंबकों को कन्वर्ट कर लेता हूं मैग्नेटिक नीडल की फॉर्म में, और वो जो मैग्नेटिक नीडल्स हैं जब उनको मैं एक दूसरे के आजू बाजू रखूँगा तो कोई किसी को रिपेल करेगी, कोई किसी को अट्रैक्ट करेगी, क्योंकि सब कुछ रैंडम है। और वो जो रैंडम अरेंजमेंट है जहाँ पे कोई नीडल किसी को अट्रैक्ट कर रही है, कोई किसी को रिपेल कर रही है, तो इवेंचुअली होगा ऐसा कि वो किसी एक पर्टिकुलर अरेंजमेंट में आके अटक जाएँगी, लेकिन वो जो अरेंजमेंट है वो कंप्लीटली रैंडम होगा। वो मैं कंट्रोल कर सकता हूँ? नहीं। क्यों? क्योंकि वो अरेंजमेंट डिपेंड करेगा कि इनिशियली मैंने उन चुंबकों को, उन मैग्नेट्स को कैसे रखा। अब मैग्नेट्स की जगह मैं वहाँ पर एटम रख देता हूँ। एटम्स के अंदर इलेक्ट्रॉन्स हैं, एटम के अंदर एक स्पिन है, उसको मैं चुंबक के जैसे ही अगर देखूँ तो उसका एक डायरेक्शन होता है अप या डाउन। तो जब मैं एटम्स को अरेंज करता हूँ, आयंस को अरेंज करता हूँ, इलेक्ट्रॉन्स को अरेंज करता हूँ, तो मैं उसी चुंबक वाले फिनोमेना को करता हूँ, लेकिन अब मैं ये सारा प्रोसेस एक क्वांटम लेवल पे कर रहा हूँ। और वो प्रोसेस 2005 में एक पेपर के थ्रू, रिसर्च पेपर के थ्रू प्रूव कर दिया गया। अब हम जंप कर जाते हैं सीधा 2014 के साल में। 2012 के साल में ऑलरेडी Time Crystal प्रपोज हो चुका है। Time Crystal के प्रपोजल में जो एक कमी थी, जहाँ पर यह बोला गया था कि वो बिना एनर्जी यूज करे अनंत तक एक स्टेट से दूसरी स्टेट में मूव कर सकता है, उसके कैलकुलेशन के थ्रू ये प्रूव कर दिया गया था कि ऐसा पॉसिबल नहीं है। लेकिन फिर भी एक दूसरी जो सबसे बड़ी प्रॉब्लम थी Time Crystal की रियल सिचुएशन में, वो यह थी कि यहाँ पर थर्मोडायनेमिक्स का सेकंड लॉ डायरेक्टली नकारा जा रहा था। थर्मोडायनेमिक्स का सेकंड लॉ यह कहता है कि कोई भी सिस्टम समय के साथ बिखरता है, कोई भी सेटअप समय के साथ बिखरता है। हम समय के साथ बूढ़े होते हैं। अगर आप एक घर को देखें तो वो समय के साथ जब पुराना होता है तो पुराना होता है, यानी ऑलरेडी you know that कि ये घर पुराना हो गया है। क्यों? क्योंकि उसकी सिचुएशन बिगड़ जाती है। और इसको रिलेट करते हैं हम Entropy से। Entropy को हम डिफाइन करते हैं एज एरो ऑफ टाइम। और जैसे ही मैं एरो ऑफ टाइम की बात करता हूं तो चाहे वो ब्रह्मांड की उत्पत्ति हो या वो टेनेट मूवी हो जिसके अंदर समय में आगे पीछे जाने की बात होती है, हर तरफ Entropy आ जाती है। तो अब कुल मिलाकर Time Crystal अगर सही में बनता है तो वो सामने आके खड़ा हो जाता है Entropy के, क्योंकि थर्मोडायनेमिक्स ये कहती है कि Entropy की जो प्रॉपर्टी है वो समय के साथ और बिखरती है और बढ़ जाती है। Entropy is degree of randomness, यानी फिजिक्स में बिखराव के लिए जो वर्ड यूज करा उसको हमने कह दिया Entropy. यानी मैं ऐसा कह सकता हूं अगर मेरा कमरा पूरा बिखरा हुआ है, उसमें सामान इधर का उधर पड़ा हुआ है, तो मेरे कमरे की Entropy ज्यादा है। और मेरे को अगर उस कमरे को वापस अरेंज करके रखना है तो, अगर मुझे मेरे सामान को जमा के रखना है तो मुझे उसमें काम करना पड़ेगा। तभी तो जो मम्मी होती हैं वो बच्चों को डांटती हैं कि अरे निकम्मे, तू काम नहीं करता है, तू कमरे को जमा के नहीं रखता है, सब कुछ बिखेर देता है, तू आलसी है, आलसी है, काम नहीं करना चाहता, एनर्जी स्पेंड नहीं करना चाहता, इसलिए कमरे को बिखेर के रखता है। यानी Entropy इसलिए ज्यादा है क्योंकि उस पर वर्क करके उसको हमने एक ऑर्डर में अरेंज नहीं किया। तो समय के साथ अगर एनर्जी इनपुट नहीं दिया जाए तो कोई भी सिस्टम मेंटेन नहीं रहेगा, बिखर जाएगा। लेकिन Time Crystal तो ये कहता है कि अगर आप एक बार उस पर्टिकुलर state of Matter को बना देते हैं, उस फेज में आप आ जाते हैं state of Matter के जहां पर वो Time Crystal के जैसे बिहेव कर सकते हैं एटम्स, तो फिर वो अपने आप चलते रहेंगे और उस ऑर्डर को कोई बिखेर नहीं पाएगा, कोई तोड़ नहीं पाएगा। यानी समय के साथ एक कंटिन्यूटी बन गई है। कंटिन्यूटी ऐसी बनी है कि एक सिमेट्री आ गई है, हम एक फेज में हैं, थोड़ी देर बाद एक दूसरे फेज में हैं, फिर हम इसी फेज में हैं। और ये जो साइकिल है फेज चेंज होने की, स्टेट चेंज होने की, यानी ये जो साइकिल है जिसमें एटम्स अपने आप मूव होके कुछ अरेंजमेंट दे रहे हैं, ये अनंत तक चलती चली जाएगी। बिना एनर्जी दिए अगर ये अनंत तक चलती चली गई तो Entropy का क्या? यानी सेकंड लॉ ऑफ थर्मोडायनेमिक्स यहां पर थोड़ा सा नाराज हो जाएगा। अब बात यह आती है कि ये सब काम रिसर्चर्स ने करा कैसे? तो इसकी कहानी बड़ी दिलचस्प है दोस्तों कि 2015 के साल में जो वेदिका जी हैं उनने सबैटिकल लिया, पढ़ने के लिए जाती हैं मैक्स प्लैंक इंस्टीट्यूट, और वहां पर वो जब रिसर्च करती हैं तो वो अपने रिसर्च गाइड के साथ एक ऐसा सिस्टम बनाती हैं जहां पर खूब सारे एटम्स जो हैं वो एक फैशन में, एक पर्टिकुलर पैटर्न में अरेंज हो गए हैं और जब उनको डिस्टर्ब किया जा रहा है, जब उनको कोई एक्सटर्नल एनर्जी दी जा रही है, तो वो उस पैटर्न को एक पर्टिकुलर तरीके से फ्लिप कर रहे हैं जो कि बार-बार रिपीट हो रहा है। यानी अगर एक बार उनने ए से बी में गए तो फिर से उनको डिस्टर्ब किया तो वो बी से सी में नहीं जा रहे हैं, फिर से ए में आ रहे हैं। यानी ए से बी, बी से ए, ए से बी, बी से ए, ये एक रिदमिक पैटर्न फॉलो होता जा रहा है। और इस रिदमिक पैटर्न में फाइनली वो ये ऑब्जर्व करते हैं कि जो हम उनको बाहर से एनर्जी दे रहे हैं, नेट इनपुट आउटपुट मिलाकर नेट एनर्जी कंज्यूम्ड इज जीरो। अब उनको लगा कि यार हमने तो कुछ एक अलग नया स्टेट निकाल लिया है और उनने इसका नाम दे दिया पाई स्पिन ग्लास फेज, यानी एक ऐसा स्टेट मैटर का जहां पर जो एटम्स हैं वो एक पर्टिकुलर फैशन में अरेंज्ड हैं, आप उनको एनर्जी देंगी तो वो एक दूसरे पैटर्न में अरेंज होंगे और ये चीज़ रिपीट होती जाएगी। कहीं ना कहीं उनके दिमाग में Time Crystal वाली बात नहीं आई। उसी वक्त जो हमारे चेतन नायक साहब हैं उनने भी उसी वक्त एक रिसर्च करी और उनने अपनी रिसर्च में सेम इसी चीज़ को फिर से कोट करते हुए एज एन एग्जाम्पल बोला कि हमारे पास फ्लोक्वेट Time Crystals आ गए हैं। अब उन्होंने एक वर्ड यूज किया फ्लोक्वेट। ये फ्लोक्वेट क्या होता है? फ्लोक्वेट वो सिस्टम होता है, फिजिक्स की भाषा में बोलें एक आम तरीके से समझने के लिए तो एक ऐसा सिस्टम जो रिपीट तो हो रहा है लेकिन फिर भी उसमें परफेक्ट रिपीटिशन नहीं है। एग्जाम्पल जैसे कि तुमने स्प्रिंग से एक मास को बांधा और उस मास को तुम मूव कर रहे हो, तो जब वो मास मूव हो रहा है या पेंडुलम मूव कर रहा है तो वो पेंडुलम या वो स्प्रिंग से बंधा हुआ मास जिस पोजीशन से चालू होगा वो उस पोजीशन पे वापस नहीं आएगा, लेकिन there is a periodic motion जहां पे वो ऊपर नीचे या आगे पीछे मूव कर रहा है। अब इन दोनों टीम्स के सामने जो सबसे बड़ा मुद्दा था वो ये था कि ये सारी जो इनने मैथमेटिकल कैलकुलेशंस और सिमुलेशंस करी थी इनको जनता के सामने, दुनिया के सामने रियलिटी में लाना। अब वो कैसे किया जाए, तो दोनों ने ढूंढने चालू करे लैब्स। जो हमारे चेतन नायक साहब हैं उनने एक ऐसे लैब को पकड़ा जहां पर आयंस को फील्ड की मदद से एक पॉइंट में, एक लाइन में अरेंज करके फिक्स पॉइंट्स पे आयंस को बांधकर मैग्नेटिक फील्ड की मदद से उनको फ्लिप किया जाता है। अब ये जो स्टेट थी ये काफी कुछ एकदम Time Crystal के जैसी थी, जहां पर नेट एनर्जी कंज्यूम तो नहीं हो रही थी लेकिन आयंस जो थे वो कंटिन्यूअसली मूव कर रहे थे। लेकिन इसमें एक प्रॉब्लम थी। प्रॉब्लम यह थी कि इसके अंदर अगर आप बहुत ज़्यादा देर तक एनर्जी देते रहते हैं तो सिस्टम कहीं ना कहीं डिस्टर्ब हो जाता है और वो जो Time Crystal वाली जो सिमेट्री है, जो आप कहते हैं कि अनंत तक यह प्रोसेस चलता रहेगा, वो टूट जाता है।
लेकिन अब देखिए किस्मत ने कैसे फेवर लिया हमारे वेदिका जी वाली टीम का। तो जब वो भी ढूंढ रहे थे कोई ऐसा लैब जहां पर वे काम कर सकें, तो अचानक न्यूज आती है कि भाई Google के साइकामोर Quantum Computer ने क्वांटम सुप्रीमेसी को अचीव कर लिया है, यानी Quantum Computers जो है वो एक रियलिटी बन गए हैं, अब उनको यूज किया जा सकता है। जब क्वांटम सुप्रीमेसी की बात हुई थी तो उनने यह क्लेम किया था Google की टीम ने कि उनने कैसी कैलकुलेशन कर दी है कुछ सेकंड्स में जो एक सुपर कंप्यूटर को दस हजार साल लग जाएंगे। लेकिन अब बात यह थी कि वो जो कैलकुलेशन करी गई थी उसका कोई साइंटिफिक इंपॉर्टेंस नहीं था। तो Quantum Computer तो आपने बना लिया है, लेकिन वो Quantum Computer अभी कुछ काम की चीज नहीं कर रहा है। उसने जो अभी कैलकुलेशन करी है उस कैलकुलेशन का कोई भी साइंटिफिक कम्युनिटी को फायदा नहीं मिल रहा। 1982 के रिचर्ड फेनमैन साहब के रिसर्च पेपर की बात करें तो उन्होंने एक प्रपोजल यह दिया था, अगर हमें क्वांटम वर्ल्ड के बेसिक्स को सिमुलेट करना और बहुत अच्छे गहराई से जानना है तो हमें कुछ एक ऐसी मशीन की जरूरत पड़ेगी जो उसी लेवल पे जाके काम करे, और हम उन्हीं को Quantum Computers कहते हैं। तो एक Quantum Computers की मदद से Time Crystal बनाया कैसे जाएगा? तो दोस्तों Quantum Computers जो काम करते हैं वो काम करते हैं क्वांटम बिट के ऊपर, जिसको हम क्यूबिट्स कहते हैं। साइकामोर जो Quantum Computer है इसके क्वांटम प्रोसेसर में जो क्यूबिट्स लगी हुई हैं उनको माइक्रो केल्विन टेम्परेचर पे ले जाया जाता है। तो जो माइक्रो केल्विन टेम्परेचर पर ले जाकर उन क्यूबिट्स को एकदम ठंडा कर दिया जाता है, तो वहां पर जनरेट होता है इलेक्ट्रॉन्स का एक पेयर, जिसको हम कहते हैं Cooper pair. Cooper pair electrons का एक ऐसा पेयर है जहां पे दो electron पेयर है, दो electron हैं जो एक दूसरे के साथ एक तरीके से एंटेंगल्ड हैं, और उन कूपर पेयर के इलेक्ट्रॉन्स को हम यूज करते हैं जीरो और वन को डिफाइन करने में। इस बारे में मैंने और भी डिटेल में बात करी है, जहां पे मैंने इस वीडियो में बताया है कि क्यूबिट्स बनते कैसे हैं। तो जो साइकामोर कंप्यूटर का ये सेटअप था इसको यूज करा गया और प्रोसेसर यूज करा जिसपे 20 क्यूबिट्स थे। उन 20 क्यूबिट्स को अरेंज करके रैंडमली जब उनकी अरेंजमेंट को चेक किया गया तो मल्टी बॉडी लोकलाइजेशन, यानी 1958 का जो पेपर था जिसने electron को लोकलाइज करने की बात करी थी, उसी से 2005 के पेपर में जहां पर मल्टी बॉडी लोकलाइजेशन की बात हुई थी, दोनों फिनोमेनास को यूज करके वेदिका जी की जो टीम थी उनने क्यूबिट्स के अंदर सेम फिनोमेना ऑब्जर्व करा। वो जो फिनोमेना ऑब्जर्व हुआ था वो एक रैंडम अरेंजमेंट है जिसमें हमारा कोई योगदान नहीं होता। यानी वो फिजिक्स के रूल कहते हैं कि आप अगर बहुत कम टेम्परेचर पे चले जाएंगे और आपके पास इलेक्ट्रॉन्स हैं किसी सिस्टम में, तो वो अपने आप एक दूसरे को इन्फ्लुएंस करके किसी एक स्टेट में अरेंज हो जाएंगे। अरेंज हो गए, अब क्या किया जाए कि लेजर की इलेक्ट्रोमैग्नेटिक रेडिएशन पास करी, तो जब लेजर जब उनने उसके ऊपर क्यूबिट्स के ऊपर शाइन करी, दे फाउंड आउट कि उन क्यूबिट्स की स्टेट रैंडमली चेंज हो रही है। लेकिन जो रैंडम चेंज हो रहा है वो लेजर की फ्रीक्वेंसी के हिसाब से मैच हो रहा है। यानी अगर लेजर का मैक्सिमा आ रहा है तो सारे क्यूबिट्स जो हैं वो 180 डिग्री फ्लिप कर रहे हैं, और जब दूसरा मैक्सिमा आ रहा है तो फिर से 180 डिग्री फ्लिप कर रहे हैं। एंड ओवरऑल जो सिस्टम है ना वो गर्म हो रहा है ना वो ठंडा हो रहा है, यानी वो जो सिस्टम है वो लेजर से कुछ सिग्नल तो ले रहा है कि हाँ मुझे चेंज होना है, लेकिन एनर्जी नहीं ले रहा। और इस पर्टिकुलर डेमो को कम से कम दस हजार बार रिपीट कर कर उनने यह प्रूव कर दिया कि Quanta Computers की मदद से हम Time Crystal बना सकते हैं। अब बात यह आती है कि Time Crystal बनाने का फायदा क्या है। Time Crystal ये कहता है कि नेट एनर्जी कंज्यूम नहीं हो रही। इसका मतलब अगर मैं जीरो केल्विन के पास भी चला जाता हूं और मैं सिस्टम को बाहर से डिस्टर्ब करता हूं तो वो उस डिस्टर्बेंस से एनर्जी नहीं ले रहा, रेदर उस डिस्टर्बेंस से एक इशारा ले रहा है कि मुझे फ्लिप होना है। यानी I think we can produce super quality high accuracy atomic clocks. उसके अलावा Quanta Computers की परफॉर्मेंस को एनहेंस करने के लिए we can use time crystals to get better processing power. आगे तो समय बताएगा कि Time Crystal और क्या-क्या कर सकता है, लेकिन फॉर श्योर Time Crystal समय के प्रवाह को नहीं बदल सकता, वो भूत भविष्य वर्तमान को नहीं दिखा सकता, वो, वो कुछ भी नहीं कर सकता जो परपेचुअल मशीन की बातें हैं। ये एक state of Matter है जो कि समय के साथ एक सिमेट्री दिखाता है। अगर दोस्तों वीडियो पसंद आया हो तो लाइक करो, शेयर करो, सब्सक्राइब करो, बेल आइकन जरूर दबा देना दोस्तों। मिलेंगे अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।